आज का टॉपिक शुरू करने के लिए मैं साथियों आपको ये कहना चाहूँगा कि ये कोई टॉपिक नहीं है ना, एग्जामिनेशन की दृष्टि से केवल महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। ये हमारे लाइफ सेगमेंट के लिए गवर्नमेंट द्वारा दी गया बहुत बड़ी पावर या बहुत बड़ा अधिकार है जो गवर्नमेंट ने हमें दिया है, और वो क्या है? शिक्षा का अधिकार 2009। आइए चलते हैं। हर बच्चे को शिक्षा मिले और शिक्षा उसका हक हो, इसी हक को गवर्नमेंट ने प्रदान किया है और ये आरटी एक्ट 2009 के अंतर्गत हुआ है। मैं सिंपल और साधारण भाषा में बताने की कोशिश कर रहा हूँ, यही है शिक्षा का अधिकार। सरकार ने कहा हर बच्चे के घर के पास स्कूल होगा, बच्चों को दूर नहीं जाना पड़ेगा, खाना स्कूल में ही मिलेगा, टीचर बच्चों को मार नहीं सकेंगे, किसी तरह के बच्चों के साथ में कोई टॉर्चर या और किसी तरह की बात नहीं होगी, बच्चों की बात को सुना जाएगा। ये है आरटी एक्ट 2009। साथियों, मैं बताना चाहता हूं आपको, शिक्षा के अधिकार अधिनियम 2009 को हम तीन पार्ट्स में पढ़ने वाले हैं। हाँ, ये काफ़ी लंबा टॉपिक है और आप अगर सोच रहे हैं कि एक ही क्लास में एक घंटे के सेशन में ख़त्म हो जाएगा तो मैं माफ़ी चाहूँगा, ये थोड़ा सा लंबा होने वाला है क्योंकि एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन के लिए हम इसको कंप्लीट करेंगे और कंप्लीट करने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है इस एक्ट को पूरा पढ़ना और इसके उन पहलुओं को समझना जो हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। तो उन पहलुओं को समझने के लिए हम सबसे पहला काम करेंगे, आरटी का इंट्रोडक्शन समझेंगे कि शिक्षा का अधिकार क्या है। तो चलिए हम पढ़ेंगे आज पार्ट वन को। और साथियों, मैंने आपको बता दिया इसके तीन पार्ट हैं, तो आप जब लेक्चर्स लें तो तीनों पार्ट्स को पढ़िएगा, उसी से आपके कंप्लीट क्वेश्चंस कवर हो पाएंगे। तो हम पहले चरण में चल रहे हैं, इसमें हम आरटी के बारे में केवल इसके सरफेस पे बात करेंगे, कैसे आरटी एक्ट बना है, इसके अंदर कौन-कौन से इंपॉर्टेंट फैक्टर्स को रखा गया है और क्यों इसे बनाया गया, भारत सरकार को क्या ज़रूरत थी, कब बनाया गया और किन-किन डेट्स को इसके एप्लीकेशन मोड्स इंडिया के अंदर एप्लीकेबल होते हैं और हमारे लिए एक्ट कितना इंपॉर्टेंट है और बच्चों के लिए क्या पावर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ इसके अंदर दी गई है, वो ये सारी बातें गवर्नमेंट की और राज्य सरकार की, केंद्र सरकार की और इसके अलावा माता-पिता के कर्तव्य वगैरह, इन सब की बातें हम आरटी एक्ट के फर्स्ट पार्ट में करेंगे। तो हम आरटी एक्ट के पहले पार्ट को शुरू करते हैं अभी यहाँ से। सबसे पहला क्वेश्चन जो मुझे लगता है कि एग्जामिनेशन के हिसाब से स्ट्रांग होगा, वो आरटी एक्ट में से काफ़ी सारे क्वेश्चंस हो सकते हैं, लेकिन मेरे लगने या नहीं लगने से कोई क्वेश्चंस का कोई लेना देना नहीं है। हमारा ऑब्जेक्ट आरपीएससी की तैयारी करने की बजाय इस पूरे एक्ट को समझना है, और अगर हमने एक्ट को समझ लिया तो आरपीएससी की तैयारी इसके साथ-साथ इसके पैरेलल हो जाएगी। तो आप किसी भी सेक्टर में कोई भी एग्जाम दे जहां पर आरटीई का लेना देना है या आरटीई से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो you just do that one thing, इस एक्ट को पूरा समझिए यहां से। ठीक है साथियों, अब आपको जो बोर्ड स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है उसमें आप एक्ट का पूरा नाम देख सकते हैं, और खास बात है एग्जामिनेशन में यह सवाल पूछा गया है।
और पूछा क्या गया, आरटी एक्ट का पूरा नाम क्या है? मुझे सिर्फ इतना सा पता है, राइट टू एजुकेशन, शिक्षा का अधिकार। अब शिक्षा का अधिकार केवल इसका शॉर्ट नाम है और इसका एक और शॉर्ट नाम है जिसे कहा गया आरटी, जो शॉर्ट फॉर्म है। हमने पिछले स्लाइड में देखा इसका नाम है आरटी एक्ट, ठीक है, पार्ट वन में आरटी एक्ट और आरटी 2009 के नाम से हम इसे जानते हैं। पूरा नाम शिक्षा का अधिकार हो गया फुल फॉर्म, लेकिन नहीं, शिक्षा का अधिकार पूरा नाम है right to free and compulsory education act 2009। और एग्जामिनेशन में ये सवाल अगर आए तो सभी को आने के बावजूद भी गलती कर देते हैं। तो मैं टॉपिक या स्लाइड को शुरू करने से पहले हर एक पहलू के बारे में बात करना चाहता हूं कि एग्जामिनेशन में हम गलती ना करें। तो टॉपिक को एंजॉय कीजिए। अब मैं आपसे ये नहीं कहूंगा कि आप फोकस कीजिए, फोकस आप रखिए और क्वेश्चंस के आंसर मैं देता जाऊंगा। तो आरटी एक्ट का पूरा नाम क्या है? निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009, ये इसका पूरा नाम है जो कि आपको ध्यान में रखना होगा। आरटी एक्ट जो बना था और इसके लिए क्या-क्या प्रोविजंस किए उनके बारे में बात करते हैं। एक हंसता हुआ बच्चा जिसके हाथ में है शिक्षा, ये अधिकार देता है शिक्षा का अधिकार अधिनियम। और क्या कहता है अधिनियम? शिक्षा का अधिकार अधिनियम का संक्षिप्त परिचय। हाँ, हम बात कर रहे हैं इंट्रोडक्शन की, और इस इंट्रोडक्शन में मैं आपको बताऊंगा कि यह अधिनियम क्या है, कैसे बना है और किस तरीके की बातें इस अधिनियम के अंतर्गत बताई गई है। साथियों, शिक्षा जरूरी है सभी के लिए, और जब से हम लोगों ने अपने जीवन को शुरू किया है तब से हम कुछ ना कुछ सीख रहे हैं, और इन द एंड जब तक अंत होगा तब तक सीखते रहेंगे। लेकिन उसके बीच में ही हमें वो एजुकेशन दी गई है जो गवर्नमेंट एक स्कूल हमें प्रोवाइड करता है, और स्कूल जो प्रोवाइड करता है उस एजुकेशन के लिए भारत सरकार ने एक्ट बनाया है। और ये अधिनियम बनाने के पीछे भारत सरकार का क्या मोटिवेशन है, क्या कारण है, वही हम परिचय के अंदर पढ़ रहे हैं। आइए, बच्चों के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार, राइट टू एजुकेशन अधिनियम 2009 भारतीय बच्चों के लिए एक ऐतिहासिक और युगांतकारी घटना है, क्योंकि इंडिया के अंदर फ्रीडम के बाद में अभी तक यानी 2009 तक ऐसा कोई एक्ट नहीं बना जो बच्चों को शिक्षा का अधिकार दे। संविधान के अनुच्छेदों में कई बार शिक्षा का वर्णन किया गया है, शिक्षा देने की बात कही गई है, लेकिन उसके लिए कोई बाध्यकारी अधिनियम नहीं बनाया। और वो बाध्यकारी अधिनियम यानी इम्पोज्ड बाय लॉ, अगर कोई चीज़ जो जबरन एक कानून बनाती है, एक रूल रेगुलेशन सेट करती है एजुकेशन के लिए, वो पहली बार इंडिया के अंदर किया गया 2009 में। तो उसी के बारे में बात है। इस अधिनियम के परिचय में ही आगे, भारतीय इतिहास में पहली बार राज्य द्वारा परिवार एवं समुदाय की सहायता से बच्चों को गुणवत्ता युक्त प्रारंभिक शिक्षा के अधिकार के प्रति आश्वासित किया गया है। यानी यहां पर ध्यान से देखने वाली बात यह है, राज्य, राज्य का मतलब साथियों राज्य सरकार से है, और भारत के संदर्भ में ये इसका मतलब भारत सरकार से है। दूसरी बात, राज्य सरकार द्वारा परिवार और समुदाय की सहायता से, यानी यहाँ पर राज्य सरकार अकेले बच्चों को पढ़ाने का काम नहीं करेगी, यहाँ मदद ली जाएगी परिवारों की, लोकल गार्जियंस की और पूरी कम्युनिटी की, जो बच्चों को स्कूल भेज सके। क्योंकि यहाँ ज़रूरी यह है कि बच्चों को पहले स्कूल भेजा जाए और भेजने का काम राज्य सरकार नहीं कर सकती, वो तो परिवार को ही करना पड़ेगा। तो ये काम गवर्नमेंट और पब्लिक कॉरपोरेशन दोनों के कॉरपोरेशन से चलेगा। यहाँ पर माता-पिता और कम्युनिटी को ये करना पड़ेगा कि बच्चों को स्कूल की तरफ आगे भेजे। सहायता से बच्चों को गुणवत्ता युक्त प्रारंभिक शिक्षा के अधिकार के प्रति आश्वासित किया गया है। साथियों, यहाँ पहली बात और सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो है प्रारंभिक शिक्षा। आरटी एक्ट अधिनियम किस शिक्षा से संबंधित है? तो यहाँ पर पहला हमारा आंसर है प्रारंभिक शिक्षा। प्रारंभिक शिक्षा का अर्थ क्या है वो आप समझ लीजिए, ये एलिमेंट्री एजुकेशन है और कक्षा एक से लेकर आठवीं तक की शिक्षा के संदर्भ में इसे प्रारंभिक शिक्षा कहा गया है। तो प्रारंभिक शिक्षा के संदर्भ में ही कौन सा अधिनियम बना है भारत में? कौन सा अधिनियम? आरटी एक्ट, ठीक है, राइट टू एजुकेशन, निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009। प्रारंभिक शिक्षा राज्य सरकार, परिवार और समुदाय की सहायता से यह अधिनियम बनाया गया है। देखिए, पिछले वाले फोटो में एक बच्चा हंसते हुए है जो कह रहा है कि मुझे शिक्षा मिल रही है या शिक्षा चाहिए, वो खुश है। दूसरे फोटो में बच्चा सैड है और वो दुखी है और वो दुख के साथ में कह रहा है राइट टू एजुकेशन, शिक्षा मेरा अधिकार है, मुझे दे दीजिए। हाँ, यही देने की कोशिश की गई है समुदाय की तरफ से, परिवार की तरफ से और राज्य सरकार की तरफ से। तो इसी कॉम्बिनेशन को बनाया गया है आरटी एक्ट के अंदर। ठीक है, आगे चलते हैं।
पूरी क्लासेस देखने के लिए अभी डाउनलोड करें parishkar world ऐप।